तो क्या आज offset और break command सीखना चाहेंगे तो अपनी उसी जर्णी को आगे बढ़ाते हैं जो अभी तक हम follow करते आ रहे हैं मैं हूँ आपका friend आपका mentor भवे करवल फ्रॉम वेस्ट क्राफ्टर लास्ट वीडियो में हम लोगोंने बहुत सारे चीज़े सीख ली हैं बहुत सारे plans बनाने आ गए हैं उनी plans को reference लेते हैं आज हम लोग offset और break सीखेंगे बहुत सारे tutorials में आपको किसी ने भी break command नहीं सीखाई है तो मैं उसका use करना बता हूँ है कैसे किया जाता है और अपनी जर्णी को आगे बढ़ाते हैं चलिए screen पे देखते है जैसे कि आप screen पे देख रहे हैं इसका भी टूटोरियल बना हुआ है unit limits के हिसाब से तो अगर हम इसको यहां पे देखते हैं तो alias of offset command is o enter select करने के चार तरीके हैं कौन-कौन से हैं modify बार में जाएंगे यहां पे मिलेगा offset mirror के नीचे either panel में जाएंगे यहां मिलेगा offset यहां future videos में बताऊंगा alias कैसे change किये जा सकते हैं बाट जो default alias है वह आपको याद होने चाहिए तो जैसे आप o enter करेंगे करते ही वह आप से कहेगा select offset distance offset होते है specific distance पे अपने object को copy कर देना जैसा आप पर example में देख पा रहे हैं हम लोग ने एक rectangle बनाया हुआ है जो आपस में एक दूसे से link है यह polyline के लाता है इस कारण यह offset कुछ ऐसा हो रहा है और circle कुछ offset ऐसा हो रहा है the center distance between जो है इन दोनों के बीच का इन दोनों में पाच-पाच का है और इस वाले में दस का है देखते हैं कि कैसे काम होता है इस पे तो offset के लिए गाई सब दबले क्या करते हैं कि लाइन कमांड ले लेते हैं और लाइन से एक rectangle बनाते हैं और थो हमारा on है सबोज मैंने 200 by 40 by 200 100 by 40 का है rectangle बना लिए with the help of line command okay अब इसको offset करना है offset के लिए o enter जैसी o enter करेंगे आप से करेंगे specify offset distance इक distance जित पे आपको object को copy करना है तो distance कुछ भी हो सकता है जो आपको suit करें जैसे इस case में 200 by 40 है तो मैं 10 का distance लेके देखता हूंगी कैसा रहेगा तो मैंने जैसी यहां पे 10 प्रक्राइब किया वो कैता select object आप object को select कीजिए और जिस भी direction में आपको crosshair को लाइक के जाएंगे उस selection वो आपको show करेगा चाहिए आप लेके जाए चाहिए आप नीचे लेके जाए तो आप उपर उसे click कर दीजिए जैसे इसको करना है इसको click कर दीजिए इस और इस और आइस यह line command से बनाता सारे objects अलग अलगते इसलिए आपके समने स्क्रीन बन रही है बट अगर यही चीज मेंने rectangle command से बना रखी होती अब सब्सक्राइब करता हूं इसको offset करता हूं with the same distance 10 का और अगर हम इसको offset देखते हैं तो पूरा का पूरा object offset होगा उसके corners होंगे आपस तो lines को अगर हम बना लेते हैं यह line object से बना हुआ है और एक same चीज अगर हम polyline से बना लेते हैं तो polyline से भी कुछ ऐसे बनीवी चीज नजर आएंगी इनको offset कैसे करेंगे और करेंगे distance specify करेंगे 10 का select करेंगे तो एक-एक object select होगा अगर line के case की बात होगी बट पूरा का तो वो भी आपकी जो होगी polyline होगी तो single में होगी पूरा object एक साथ होगा जैसे बना के देख लेते हैं पास साइस का pentagon बनाते हैं और देखते हैं कैसा pentagon ने जरा रहा है कुछ ऐसा आ रहा है इसको offset करके देखते हैं जैसे offset करूंगा वो का offset distance मैंने का 15 का distance select के object को बाहर क् offset हो गया scale भी हो गया एक तरह से आपके एक चीज़ हैं देगा को बार-बार offset करना है बाहर की तरफ तो मैं बार-बार object को select नहीं करूंगा जब भी हम object को select करते हैं नीचे option आते है exit multiple undo क्या option आरे है guys exit multiple undo exit हमें command से बाहर कर देगा multiple मैं आपको भी बताता हूं undo accept और वापिस क करूंगा तो उसको deselect कर देगा वो उसको select करेगा ही नहीं वापे select करते हैं multiple में जाते है multiple के लिए enter करते हैं और बाहर की तरफ click करते चले आएंगे देखे क्या होगा जैसे click करते चले होगा objects बाहर बनते चले जाएंगे तो यह था multiple object बहुत बाहर यूज आता है guys की कैसे क करना है तो बाहरा देखिए circle पर जाईए circle बनाईए offset पर जाईए value दीजिए object को select कीजिए multiple के लिए enter कीजिए और click करते चले चले यह specific distance पर आपके copy और scale एक साथ होते चले जाए जिसको हम लोग offset कहते हैं तो I hope guys आपको offset समझायों कभी-कभी क्या होते guys students आते हैं कि मैं offset त object की erase को yes कर दीजिए अब क्या होगा आपने डिस्टेंस दिया आपने offset किया जैसे offset कि आप देखेंगे आपका source object erase होता जा रहा है और नया object बनता चला जा रहा है तो यही था हमारे पास offset के अंदर erase कैसे बन करते हैं ठीक guys offset में और भी option आ रहे हैं जैसे through और layer layer हम तब पढ करता है suppose मेरे को यहां पर में पास एक line है और इस line का जो यह वाला point है second point है मैं यहां तक arc को offset करना चाहता हूं but I don't know the distance between between these two lines so क्या करेंगे उसके लिए 없는 ashtreciate जाएंगे through में जाएंगे through को select करेंगे objeto sait करेंगे और उस पॉइंट पर या क li कीजिए कि आप पहले offset में जाएए आप इसको नो कर दीजिए उसके बाद अगर आप थू करते हैं थू के लिए अगर मैं टी एंटर करता हूं अब्जेट को सेलेट करता हूं कहीं पर भी जाकर offset करता हूं तो वह offset हो जाएगा तो थू का मतलब हो गया गाइस कि हमें फ्रीहंड यूज करना फेल को तो कर सकते हैं समझा गया यही था हमर पास ऑफसेट हम बात करते हैं ब्रेक क्या होता है तो ब्रेक करने के भी तरीक है ब्रेक होता है रहा ब्रेक आप बाते हैं आदर आप करेंगे बी आर एंटर जैसी बी आर इंटर करेंगे वो काईगा Select Objects, आप Object को Select करेंगे जिसको भी break करना है जिसको भी Select करेंगे वो अपने उसको predefined first point ले लेगा तो आप second point मांग रहा है, उसने इतना break कर दिया, but sometimes student कहते हैं हम first point दुबारा देना चाहते हैं, break का इल्यास BR, जैसे ही गया, उसने का select object मैंने object को select किया नीचे करा specify second point और option आ रहा है, first point का उसके लिए F enter करेंगे, first point आ जाएगा first point अब define कीजिए, आपको कहां से चाहिए यहां से चाहिए, कहां तक चाहिए यहां तक चाहिए, तो उतने हिससे को break कर देगा, तो यह ऐसे कोई strict rule नहीं है, कि यह close body को या open body को ही करेगा, यह दोनों bodies को करता है, अभी हमने open body को break करके देखा अब हम एक बड़ी close body को break करके देखते हैं कैसे होता है, BR enter कीजिए, object को select कीजिए उसके बाद आपको जितना break करना है, आप close body को उतना break कर सकते हैं, आपने यहां से break कर लिए, अगर आप दुवारा इधर से break करना चाते हैं, आप इधर से break कर लिए, तो इट डिपेंड्स क्या break करते हैं, पर यह दोनों object अलग-अलग हो जाएंगे, हम यहां की बात करते हैं, इस object के अंदर, इस plan के अंदर, मिले को यहां पर दो doors create करने हैं, विद एलप ब्रेक होगा, बर सब से पहले हम offset कर लेते हैं, मैंने offset किया 20 के distance पे इस वाली line को, यहां तक, क्योंकि मैं यहां door जुनाना चाहता हूं, तीनों तरफ, break के लिए गाई मैं B-R enter करूँगा, वो कहाँगा select object में object को select किया, first point के लिए F enter किया, पहला point यहां दिया, दूसरा point यहां दिया, break हो गया, दुबारा गये, select किया, first point के लिए F enter किया, यहां से click किया, यहां से click किया, break हो गया, अब चाहें तो इस line को यहां से erase भी कर सकते हैं, और इन दोनों को जोडने के लिए यहां पर जोड भी सकते हैं, अब guys condition ही आती है कि यहां पर अगर हमें door बनाने तो कैसे बनेगा तो हमने आर्क पड़ी हुई है, हमार पास आर्क में start, center, end, इस पे click कीजिए, start point लीजिए, सामने center point लीजिए, end point आपको जहां तक डोर दिखाना है, वहां तक आप ऐसे करके door दिखा सकते हैं, line command से आप चाहें तो इसको जोड भी दीजिए, यहां से लेकिए यहां तक तो एक door का ऐसे option बन सकता है, offset command से अगर आप चाहें तो थोड़ से इसको offset कर दीजिए, थोड़ा सा ताकि exact shape की तरह आ जाए, और L इंदर की तरह offset किया, walls create करी, यहां उसके बद brake command से ब्रेक करके वहां पर trim कर दिया, यह थी हमारी आज की command जिसमें हम लोगों ने cover किया offset और brake, बहुत सरे टूल्स गाइसमें cover कर चुके हैं, आप plans बनाना शुरू कर दीजिए, कोई भी problem आती है, मेरे साथ WhatsApp के contact में रही है, कोई भी problem आती है, मेरे सारी वीडियो में subtitles आ रहे हैं, if you don't know Hindi language, then go to the subtitles and change your preferred language, like as if you know Hindi, then go for the Hindi language, then if you know, if you go for the German language, then go for the German also, so it can be easily for you to access my videos and getting the knowledge as much as possible, so guys, मिलते हैं अपनी नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, सस्क्रियकाल, आथाब कर दो कर दो कर दो कर दो